हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टो टिक्सॉफ्वेर अकेडमी आज हम आपको सिखाएंगी कि मैनुफेक्चरिंग एडवाइस ओर्डर क्या होता है और टिक्सॉफ्वेर में इसे किस तरह से बनाये जाता है मैनुफेक्चरिंग एडवाइस ओर्डर एक ऐसा फंक्शन है एक ऐसा टूल है जिसकी हेल्प से कोई भी कंपनी एडवाइस में स्टॉक बनाने के लिए ओर्डर जनरेट कर सकती है माल लीजे कोई कंपनी है जो अपना सारा स्टॉक एडवाइस से बनाके रखती है बिना किसी सेल्स ओर्डर का वेट किये तो उसे इस फंक्शन का यूज़ करना चाहिए वो कंपनी मैनुफेक्शरिंग एडवाइस ओर्डर के तुरू अपना प्रोडक्शन कंप्लिट करेगी आज़े देखते हैं तिक सॉफ्ट्वेर में किस तरह से हेल्फुल होता है सबसे बहले हम मैनुफेक्शरिंग प्रोसेस पर क्लिक करेंगे उसके बाद हम मैनुफेक्शरिंग एडवाइस ओर्डर फॉर्म को उपन करेंगे यहां से हम आप जैसा देख सकते हैं कि M.E.O. नंबर यह ओटमेटिक जनरेटिड नंबर है जब भी आप कोई मैनुफेक्शरिंग एडवाइस ओर्डर बनाएंगे तो यह नंबर ऑटमेटिक जनरेट होगा आप उसमें अपने डेट फिल करेंगे डिपार्टमेंट फिल करेंगे कि क्या डिपार्टमेंट है रिक्वेस्ट किसने करी है, अप्रूव किसने किया है और रिमार्क में जो भी आप डालना चाहें आइटम कोड में जाकर हम F1 प्रेस करेंगे और आइटम सेलेक्ट करेंगे जिसका भी हमें एडवांस में ओर्डर बनाना है जब भी हम कोई आइटम कोड सेलेक्ट करेंगे तो उसका आइटम नेम, डिस्क्रिप्शन, यूनिट और स्टॉक में कितना आवेलेबलत सब पता चलेगा उसके बाद हमें जितनी भी कॉंटिटी उसकी बनवानी है एडवांस में वह हम एंटर करेंगे रिमार्क में यहां कुछ डालना चाहें उस प्रोड़क्ट के लिए स्पेशिल वह भी डाल सकते हैं और उसे सेव करेंगे सेव करने के बाद हमारा मैनुफेक्ट्रिंग एडवाइस ओडर जनरेट हो जाएगा उसके अगेंज्ट ही आप अपनी प्रोडक्शन करेंगे तो यह था मैनुफेक्ट्रिंग एडवाइस ओडर टिक सॉफ्ट्वेर में अधिक जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट www.tickforgrowth.com पर विजिट कर सकते हैं डेमो के लिए हमें मिस कॉल दीजिए 7533016990 पर या फिर आप हमें मेल ड्रोप कर सकते हैं sales at the rate tick for growth.com पर थैंक यू, थैंक यू वेरी मुच